हेलो एवरीवन, आज मैं आपको बताऊंगा कि आप इंट्राडे में कैसे सुपर ट्रेंड और हाइकनासी कैंडल स्टिक को यूज करके बहुत ही अच्छे से बैंक निफ्टी में प्रॉफिटेबल ऑप्शन बाइंग कर सकते हो, वो भी फाइव मिनट टाइम फ्रेम पे। देखो आज की स्ट्रेटेजी में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं आपको बताऊंगा कि आपने ध्यान दिया होगा कि जब भी आप सुपर ट्रेंड यूज करते हो तो आपका स्टॉप लॉस बड़ा बड़ा हिट होता होगा, ठीक है। तो आज की मैं वीडियो में बताऊंगा कि आप छोटे स्टॉप लॉस के साथ कैसे सुपर ट्रेंड को यूज करके ऑप्शन बाइंग कर सकते हो। सेकंड पॉइंट मैं आपको ये बताऊंगा कि आप कैसे, देखो जनरली क्या होता है कि जब भी हम सुपर ट्रेंड पे ट्रेड लेते हैं तो हम 100 पॉइंट 200 पॉइंट पे निकल जाते हैं, क्योंकि हमें ये भी डर होता है कि अगर इनकेस हमारा प्रॉफिट तो बन रहा है लेकिन इनकेस अगर मार्केट वहीं से घूम गया और सुपर ट्रेंड अगर हमारे ट्रेंड के अगेंस्ट सिग्नल दिखा दिया तो हमारा प्रॉफिट लॉस में भी बदल सकता है, तो हम मैक्सिमम प्रॉफिट नहीं ले पाते हैं। बट मैं आज की वीडियो में आपको बताऊं कि आप कैसे 500 टू 600 पॉइंट और इवन उससे ज़्यादा भी आप कैप्चर कर सकते हो सुपर ट्रेंड और हाइकनासी को यूज करके। अभी देखो रिसेंट कुछ ट्रेड है कि देखो यहाँ पे हमें 1325 पॉइंट मिला, इधर हमें 694 पॉइंट मिला और यहाँ पे हमें तीन सौ छियासठ पॉइंट मिला। तो आप बड़े बड़े मूव कैसे कैप्चर कर सकते हो? बेसिकली हम क्या करेंगे कि हम यहाँ पे जैसे आप बाई करोगे और आप कैसे आपको टॉप पे एग्जिट करना है, मतलब मैक्स प्रॉफिट कैसे लेना है, मैं वो भी आज की वीडियो में बताऊंगा, ठीक है। थर्ड पॉइंट एज यूजुअल मैं आपको बताऊंगा कि आप 90% टाइम कैसे फॉल सिग्नल को फिल्टर कर सकते हो। देखो मैं ये एक्सेप्ट करता हूं कि आप कुछ भी लगा लो, लेकिन जब मार्केट एक रेंज में होगा ना तो थोड़ा बहुत आपका स्टॉप लॉस हिट होगा और वहाँ पे अच्छे अच्छे लोग का स्टॉप लॉस हिट होता है और आपका भी हिट होगा, बट आपको उसके लिए वरी नहीं करना है। वरी इसलिए करो कि आप जब मार्केट अच्छा मूव दे रहे हैं ना तो आपको उस टाइम मैक्सिमम प्रॉफिट निकालना है। तो अगर आप मैक्सिमम प्रॉफिट निकाल पाओगे ना तो आप छोटे छोटे स्टॉप लॉस को कंपनसेट कर पाओगे और आप ओवरऑल एक प्रॉफिटेबल ऑप्शन बायर बन पाओगे, ठीक है। तो आज की भी स्ट्रेटजी बहुत ही प्रॉफिटेबल होने वाली है। मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि इसको डिटेल में समझने के लिए आप पूरा वीडियो ध्यान से देखिए। चलिए तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं। और अगर आपको ऑप्शन बाइंग ऑप्शन ट्रेडिंग सीखना है तो आप मेरे से डायरेक्टली कांटेक्ट कर सकते हो। मैं ऑप्शन बाइंग की क्लासेस भी प्रोवाइड करता हूँ। मैं उस क्लास में आपको कंप्लीट नॉलेज दूंगा कि कैसे आपको ऑप्शन बाइंग करना, लाइव मार्केट में आपको क्या-क्या देखना है और चार्ट पे कैसे आपको ट्रेड लेना और अपना profit target stop loss manage करना है। और मैं उस क्लास में आपके साथ अपनी पर्सनल स्ट्रेटजी भी शेयर करूंगा, तो अगर आप इंटरेस्टेड हो तो मेरे से डायरेक्टली कॉन्टैक्ट कर सकते हो ऑप्शन बाइंग की क्लास के लिए, ठीक है। अभी आज की स्ट्रेटजी पे आते हैं। तो आज की स्ट्रेटजी में मैंने दो इंडिकेटर लिया है, दोनों सुपर ट्रेंड है और इसकी सेटिंग्स मैं आपको वीडियो के बीच बता दूंगा। बट मैं आज आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप आज की वीडियो आप पूरा केयरफुली देखना, क्योंकि इस वीडियो में बहुत अच्छे अच्छे टॉपिक्स कवर करूंगा, लाइक आपको कैसे मैक्सिमम प्रॉफिट लेना है, ठीक है। सेकेंड थिंग, आपको छोटे छोटे स्टॉप लॉस के साथ कैसे ट्रेड लेना है, क्योंकि देखो स्टॉप लॉस हिट तो होना ही है, बट हम वहाँ पे अपने लॉस को कैसे कम कर सकते हैं और जब भी हमें प्रॉफिट होगा तो उसको मैक्सिमम कैसे लेके जा सकते हैं, ठीक है। तो ये आज की वीडियो की खास बात होने वाली है, ठीक है। थर्ड पॉइंट, कैसे आपको फॉल्स सिग्नल फिल्टर करना है, ठीक है। और आज की स्ट्रेटजी सिर्फ बैंक निफ्टी के लिए है और जो हमारा टाइम फ्रेम होगा फाइव मिनट होगा।
अभी हम आज जहाँ पे मार्केट क्लोज हुआ उधर चलते हैं, ठीक है। और मैं आप मैक्सिमम प्रॉफिट, मैक्सिमम स्ट्रेटेजी में मैं यही ट्राई करता हूँ कि जिस दिन मार्केट जहाँ पे क्लोज हुआ वहीं से स्टार्ट करूँ आपको दिखाना, ठीक है। तो आप ध्यान से ऑब्जर्व करो मैं कैसे कैसे आपको बता रहा हूँ। तो अभी यहाँ पे दोनों सुपर ट्रेंड, एक सुपर ट्रेंड इधर बाई दिखा दिया था और यहाँ पे सेकंड वाला सुपर ट्रेंड हमें बाई का सिग्नल दिया, ठीक है। आप यहाँ बाई करोगे और देखो आपको एक बहुत ही अच्छा ट्रेड मिला, ठीक है, ट्रेंड ट्रेड मिला और यहाँ पे आपको करीब करीब 525 पॉइंट आप कैप्चर कर पाए, ठीक है। और अगर आप एक लॉट में ट्रेड करते हो तो आज आप अगर स्ट्रेटजी फॉलो करते तो आपका करीब करीब प्रॉफिट होता दस हज़ार के आसपास, ठीक है, दस हज़ार आठ हज़ार के आसपास होता, ठीक है ना, बारह हज़ार तक जा सकता था, मतलब डेल्टा के ऊपर नीचे, बट आप आठ से बारह के बीच में आज का प्रॉफिट आप मान सकते हो, ठीक है। अभी कुछ लोग कंफ्यूज हो गए कि मैं ये हम मैक्सिमम प्रॉफिट कैसे कैप्चर करें, ठीक है ना, क्योंकि हम बीच हम यहाँ भी तो निकल सकते थे, क्या गारंटी है कि सुपर ट्रेंड यहाँ पे सेल का सिग्नल नहीं दिखाएगा, तो इसका कोई गारंटी नहीं है, इसका एक लॉजिक है, मैं धीरे धीरे आपको वीडियो में सब कुछ क्लियर हो जाएगा, ठीक है। और देखो यहाँ पे हमारा कोई ट्रेंड नहीं बनता है क्योंकि जो हमारा पहला सुपर ट्रेंड है बाई दिखाया है और सेकंड वाला इधर सेल दिखाया है, ठीक है। तो हमारा ट्रेंड बुलिश है तो हमें हमारा ये फिल्टर हो गया, ठीक है ना। मैं मैं मानता हूँ ये हमारा पैसा बनता है बट ये फिल्टर हो गया, ठीक है। अभी देखो हमें एक इधर ट्रेड मिला और कंप्लीट इंट्राडे, आपको कोई भी ट्रेड बीटीएसटी के लिए नहीं लेके जाना, आप इधर लेके जाते हो तो यहाँ पैसा बन जाता आज, ठीक है, बट कोई ट्रेड कैरी नहीं करना है क्योंकि हम बीटीएसटी पे थोड़ा सा मतलब गैम्बलिंग की तरह हो जाता है, कोई भी ट्रेड हम बीटीएसटी के लिए लेके जाते हैं तो। और फाइव मिनट टाइम फ्रेम पे कंप्लीटली इंट्राडे में काम करो आप, ठीक है। तो आपका इधर बाई मिला, ठीक है, और आप ऑलमोस्ट इधर निकल गए तो मतलब पचास साठ पॉइंट आपका प्रॉफिट हुआ, ठीक है। तो इतना तो हम नहीं मान के चलेंगे, ठीक है। अभी देखो यहाँ पे आपको एक सीखने वाली बात है, ठीक है, कि आपको कैसे मैक्सिमम प्रॉफिट निकालना है। देखो तो यहाँ पे दोनों सुपर ट्रेंड सेल का सिग्नल दिखा दिए, ठीक है, सिंपल सी बात है। आप इधर का एंट्री लोगे, एंट्री लोगे, अब देखो आप निकलोगे आप कहीं इस कैंडल पे, ठीक है, आप निकलोगे इस कैंडल पे, ठीक है ना, मतलब आप आपको मूवमेंट तो यहाँ तक का मिला बट आप इधर निकलोगे, क्यों? देखो इसका रीजन सिंपल सा ये है कि हमें हाइकनासी कैंडल स्टिक को भी ऑब्जर्व करना है, क्योंकि देखो जब तक रेड कैंडल बनेगी हाइकनासी में, ठीक है ना, तब तक हम ट्रेड को राइट कर सकते हैं, ठीक है ना। तो देखो यहाँ पे प्रॉपर रेड बन रही, रेड बन रही, देखो यहाँ पे ग्रीन बना, ठीक है, लेकिन आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे भी एक ग्रीन बना है, ठीक है ना, एक ग्रीन आपको यहाँ पे भी देखने को मिलेगा, ठीक है, बट हम इसको कंसीडर नहीं करेंगे, हम इसको नहीं मानेंगे, क्योंकि देखो ये यहाँ पे अगेन कन्फ्यूजन है, मतलब बायर सेलर दोनों कन्फ्यूजन कि मार्केट किधर लेके जाना है, वीक बने, ठीक है ना। तो जिस कैंडल में कैंडल स्टिक में वीक नहीं बनेगी, आप ध्यान से देखोगे तो इस वाले कैंडल में भी छोटा सा विक बना, तो हम विक वाली कैंडल को नहीं मानेंगे। और देखो इस वाली कैंडल में विक नहीं बना, ये प्रॉपर बुलिश कैंडल है, ठीक है। तो हम यहाँ पे एग्जिट करेंगे, ठीक है ना। इस कैंडल के बनने के बाद हम प्रॉपर एग्जिट करेंगे और हमारा इस दिन 700 पॉइंट का मूवमेंट का कैप्चर हुआ, ठीक है। और सेम देखो ये भी इस दिन भी यही हुआ था, ठीक है ना। देखो कोई भी कैंडल रेड नहीं बनी थी तभी हम पूरा ट्रेड को हम पूरा राइट कर पाए, ठीक है ना, और मैक्सिमम प्रॉफिट निकाल पाए, ठीक है।
अभी हम कुछ और एग्जांपल देखेंगे, ठीक है। तो देखो एक ट्रेड हमें इधर मिला, ठीक है, एक ट्रेड इधर मिला है, कभी आप कहीं इधर ट्रेड लोगे और आप एग्जिट किधर करोगे, आप इस वाले कैंडल पे एग्जिट करोगे। देखो आपको मैक्सिमम प्रॉफिट निकलने लगा, ठीक है ना। हम 100 पॉइंट 200 पॉइंट के लिए नहीं जा रहे हैं, हम प्रॉपर हाइकनासी के प्राइस एक्शन को फॉलो कर रहे हैं कि देखो अब ये प्रॉपर रेड कैंडल बनी है, ठीक है ना। हम इसको कंसीडर करेंगे कि यहाँ से मार्केट गिर सकता है और देखो यहाँ से गिरा भी है। लॉजिक समझो पूरा कि हम मैं क्यों मैक्सिमम प्रॉफिट आपको दिखा रहा हूँ, क्योंकि आप यहाँ अगर बाई करोगे ना, आप इधर बाई करोगे और मैक्सिमम प्रॉफिट देखो इधर आप निकालोगे तो आप 385 पॉइंट कैप्चर कर पाए सिर्फ 50 मिनट में, सिर्फ 50 मिनट में, ठीक है। ये फिल्टर हो गया, ठीक है। देखो कितना गंदा फॉल्स ब्रेकआउट था, फिल्टर हो गया, ठीक है, फिल्टर हो गया। अभी हमें एक ट्रेड इधर मिला, ठीक है, लेकिन ये ट्रेड देखो कब मिला है, 3:15 में मिला। तो आप जनरली इस टाइम ट्रेड लेना अवॉइड कर सकते हो क्योंकि हम बीटीएसटी के लिए जाना नहीं है और हमें कंप्लीटली इंट्राडे में काम करना है, तो आप इसको अवॉइड कर सकते हो, ठीक है। और ये ये भी फिल्टर हो गया, ठीक है, ये भी ट्रेड हमारा फिल्टर हो गया। अभी देखो एक सिग्नल हमें इधर मिला, ठीक है, इधर सिग्नल मिला, आप इधर बाई करोगे कहीं, कॉल बाई करोगे, अब देखो आपको ट्रेड कितना अच्छा मिला इधर, इधर आप कैप्चर कर पाए करीब करीब 385 पॉइंट। क्यों? क्योंकि देखो हमें ट्रेड बीटीएसटी के लिए नहीं लेके जाना है, तो आप 3.25 पे ये वाली कैंडल 3.25 पे आप ट्रेड अपना काट दोगे, ठीक है, सिंपल सी बात है। देखो अभी तक एक भी स्टॉप लॉस नहीं हिट हुआ है और देखो मैं मानता हूँ स्टॉप लॉस हिट होगा जब मार्केट रेंज में होगा ना तो स्टॉप लॉस हिट होगा, लेकिन आप उस टाइम सिर्फ 50 पॉइंट 100 पॉइंट दोगे और आप कैप्चर कर रहे हो 500 पॉइंट 400 पॉइंट 600 पॉइंट, तो रिस्क रिवार्ड बहुत ही बेटर है। रिस्क रिवार्ड आपको इससे अच्छा किसी स्ट्रेटेजी में नहीं मिलेगा। अभी देखो आप इ-, आप इधर पुट बाई किए और आप निकलोगे इस कैंडल पे, ठीक है। तो ये ऑलमोस्ट हम मैं यहाँ पे 70 पॉइंट का प्रॉफिट हुआ। देखो यहाँ तक तो आया, बट हम यहाँ पे एज पर आवर स्ट्रेटजी हम यहाँ पे नहीं निकलेंगे क्योंकि देखो कोई भी प्रॉपर हमें बुलिश कैंडल नहीं देखने को मिली है। नहीं नहीं नहीं, हाँ हाँ सही है, कोई प्रॉपर बुलिश कैंडल नहीं देखने को मिली है, तो हम 70 पॉइंट का प्रॉफिट लेके निकल गए, ठीक है। अभी देखो यहाँ पे एक गैप अप हुआ, देखो generally problem gap up gap down market में ही होगी, ठीक है। तो यहाँ पे एक हमें छोटा सा नहीं गैप डाउन देखने को मिला और बड़ी बड़ी कैंडल बन गई। तो अब देखो हमारा ट्रेड इस पे इधर बनता है, ठीक है, इधर बनता है और आप इ-, इधर कहीं निकल जाओगे, ठीक है। तो देखो यहाँ पे एक हमें बड़ा स्टॉप लॉस देना पड़ा, ठीक है ना। तो देखो आप ये सिंपल से काम कर सकते हो कि जब भी कोई बड़ी कैंडल पे हमें बाई का सिग्नल मिल रहा है ना, और देखो ये थोड़ा सा मतलब एक्सीडेंटल कंडीशन है, ऐसा आपको हमेशा, क्योंकि मॉर्निंग में क्या होता है कि अर्ली मॉर्निंग में जो 4-5 कैंडल बनती है ना उसमें थोड़ा सा मार्केट कुछ भी करता है, ठीक है। तो देखो यहाँ पे जैसे एक, एक बड़ी रेड कैंडल बनी, एक विक बना, फिर दो कैंडल ऊपर के मार्केट यहीं से घुस गया। तो आप जनरली जब नहीं समझ में आ रहा देखो ऐसे ऐसे टाइम में आप ट्रेड नहीं ले सकते हो, बट आप लोगे भी ना तो देखो आप चलो आप इधर ट्रेड लिए भी तो आपका इस वाले कैंडल पे निकलोगे तो 280 पॉइंट का 300 का स्टॉप लॉस हिट हो गया। मानता हूँ बड़ा स्टॉप लॉस है, बट हमेशा ऐसा नहीं होगा।
अभी आप ध्यान से देखो, अभी हमें एक ट्रेड इधर मिला, ठीक है, हमें इधर ट्रेड मिला और आप ऑलमोस्ट 40-50 पॉइंट के प्रॉफिट पे निकल जाओगे, क्योंकि हमें ट्रेड बी टी एस टी के लिए नहीं लेके जाना है। ये फिल्टर देखो, ये कितना कमाल का ट्रेड फिल्टर हुआ देखो, और ये भी फिल्टर हो गया। तो फिल्टर ही बहुत अच्छा अच्छा हो रहा है। फिल्टर देखो कितना अच्छा फिल्टर हुआ है, ये भी फिल्टर हो गया। अभी देखो इधर आप सेल करोगे, ठीक है, आप इधर सेल करोगे, बहुत ही अच्छा ट्रेडर सेल किए, अब देखो कितना अच्छा आपको ट्रेड मिला, आप कितना अच्छा ट्रेड राइट किए और आप ऑलमोस्ट इस कैंडल पे निकलोगे 578 पॉइंट आप कैप्चर कर पाए, ठीक है। प्रॉपर देखो सारी रेड कैंडल बन रही है, रेड कैंडल बन रही है, रेड कैंडल बन रही है और आप इधर निकलोगे, ठीक है। तो आप यहाँ पे 600 पॉइंट कैप्चर कर पाए। तो देखो बहुत ही आसानी से ये सब फिल्टर भी हो रहा है और आप लॉजिक समझो हाइकनासी यूज करने का। और हम यहाँ पे क्यों एग्जिट किए हैं, एग्जिट करने का सिंपल सी कैंडल है। देखो ये प्रॉपर बुलिश कैंडल बनी है, इसका मतलब जिस कैंडल का विग नहीं है ना उसको हम मान सकते हैं कि वो प्रॉपर बियरिश या बुलिश कैंडल है, ठीक है। तो ये ये प्रॉपर बुलिश कैंडल हम इसको मान सकते हैं। अभी देखो ये फिल्टर हो गया, फिल्टर होने के बाद देखो अब यहाँ पे थोड़ी सी देखो ऐसे कंडीशन में आपको समझना है, ऐसे कंडीशन में आपको थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है। जैसे आप यहाँ एंट्री करो और यहीं निकल गए, ठीक है। मानता हूँ कि हमें यहाँ पे प्रॉफिट मिला, but as per our strategy एक हम इसको भी बुलिश कैंडल मानेंगे, लेकिन आप कुछ दिन जब इस पर काम करोगे ना तो आप ऐसे टाइम अवॉइड करोगे। देखो कैंडल कितनी छोटी बनी, इसमें क्या दम है, इस कैंडल में कोई पावर नहीं है, ठीक है ना, छोटी सी कैंडल बनी है, ये सब कैंडल प्रॉपर कैंडल है। तो आप हाइकनासी भी एक बहुत बड़ी स्टडी वाली कैंडल, आप इसको फॉलो करोगे तो बहुत अच्छे से काम कर सकते हो, ठीक है। अभी देखो एक हमें इधर बाई का ट्रेड मिला, बाई की और ऑलमोस्ट आप इस कैंडल पे देखो यहाँ हमारा लॉस हुआ तो 28 पॉइंट का, मान लो 50 पॉइंट का पैसा चल दिए, बट देखो पॉइंट कितने आप कैप्चर कर पा रहे हो, ठीक है ना। एक ये फिल्टर हो गया, फिल्टर क्या हो गया, हमारा पैसा तो बनता बट हमारा एज पर आवर स्ट्रेटेजी हम हमें ये ट्रेड नहीं लेना है, ठीक है। तो अभी देखो ये एक ट्रेड देखो प्रॉपर ट्रेड मिला और आपको इधर भी प्रॉफिट हुआ करीब करीब, देखो आप इस कैंडल पे प्रॉपर निकलोगे तो यहाँ भी आपको 125 पॉइंट का प्रॉफिट हुआ, ठीक है। तो ये देखो स्ट्रेटजी ऐसे काम करती है, तो आपको प्रॉपर हाइकनासी फॉलो करना है, ठीक है ना, एवरी कंडीशन में हाइकनासी फॉलो करना है। मैं अभी आपको बता दूं कि आपको इंडिकेटर की सेटिंग्स में क्या क्या चेंजेस करने हैं, ठीक है। तो सबसे पहले देखो मैंने दो सुपर ट्रेंड लगाया है, सिंपल सी बात है, और यही वाला सिंपली सुपर ट्रेंड है, कोई चेंज नहीं है, ठीक है। ये वाला सुपर ट्रेंड मैंने लगाया है और देखो इसके सेटिंग्स में पहले वाले सेटिंग्स में मैंने ए टी आर पीरियड 12 किया है और ए टी आर मल्टीप्लायर 2 किया है, ठीक है, और सेम एज इट इज करना है। सेकेंड में मैंने सेकेंड में किया है ए टी आर पीरियड 16 और ए टी आर मल्टीप्लायर 4, ठीक है। तो ये प्रॉपर सेटिंग है, ठीक है, और आप इसको फॉलो करके ना बहुत ही अच्छे से और बहुत ही बड़ा बड़ा पॉइंट कैप्चर कर सकते हो बैंक निफ्टी में। मानता हूँ कि मार्केट रेंज में होगा तो छोटे छोटे स्टॉप लॉस आप दोगे, बट जब ट्रेंड में ना आप मैक्सिमम प्रॉफिट और बड़ा बड़ा प्रॉफिट निकाल पाओगे, ठीक है। तो आज की स्ट्रेटजी पूरी ये थी, आशा करता हूँ कि आज की स्ट्रेटजी आपको पसंद आई होगी। धन्यवाद।